Hello guys, welcome back to CarsOK India. आज हमारे साथ है महिंद्रा की thar, जिसका हम review करने जा रहे हैं। एक ड्राइव एक्सप्रेशन आपको देंगे आज। इसका डिटेल्ड वॉक अराउंड हमारे वीडियो पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है, हमारे यूट्यूब के वीडियो पे आप जाके देख सकते हैं। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इसके डायमेंशंस आपको बता देता हूँ। इसकी लेंथ 3.9 मीटर्स है, विड्थ 1.8 मीटर है और हाइट भी 1.8 मीटर है। सो सब 4 मीटर SUV बनाई है offroader महिंद्रा ने। और ये आप साइड प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। एक जनरल ओवरव्यू मैं दे दूंगा आपको अभी। सबसे पहले मैं चारों तरफ से आपको गाड़ी को दिखा देता हूँ कि क्या लगती है, कैसी लगती है। ये पीछे की तरफ से कुछ ऐसी, काफ़ी अच्छा सा फील आता है इसको देखने में। बढ़िया गाड़ी लगती है, बड़ी लगती है, heavy SUV। And this is from another angle. ये पीछे से आप चेक कर सकते हैं। 3 डोर SUV है। इसके 5 डोर के वेरिएंट पे काम चल रहा है, महिंद्रा काम कर रहा है। देखते हैं मार्केट में कब तक आ जाएगा, उम्मीद है इस साल के आखिरी तक। और ये सामने से फिर से आपकी फ्रंट प्रोफाइल, काफ़ी मस्कुलर लुक आता है। सबसे पहले इसकी हेडलाइट्स, आपको हेलोजन हेडलाइट्स मिलती हैं। यहाँ पे आपको DRLs मिल जाएंगे, ये ऊपर की तरफ, और ये टर्न इंडिकेटर्स हैं। यहाँ पे आपको फॉग लाइट मिल जाती है। ये काफ़ी बड़ी सी महिंद्रा की ग्रिल है। अगर नीचे की तरफ थोड़ा सा ध्यान दिया जाए तो यहाँ पे आपको टोइंग हुक मिल जाएगा आगे की तरफ। इसका ग्राउंड क्लियरेंस 226 mm है। साइड की तरफ चलते हैं तो 255/65 के R18 आपको व्हील्स मिल जाते हैं C8 के। सामने की तरफ डिस्क ब्रेक्स हैं और पीछे की तरफ पीछे के टायर्स में आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाएंगे। प्लस अंदर चढ़ने के लिए गाड़ी ऊंची है काफ़ी, तो इसलिए फुटरेस्ट दिया हुआ है। पीछे की तरफ अगर मैं जाऊं तो ये आपकी टेल लाइट्स हैं, LED tail lights हैं। thar की बैजिंग बहुत ही स्टाइलिश सी लगती है। पीछे ये रिफ्लेक्टर्स हैं नीचे की तरफ। पीछे की तरफ पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं, 2 पार्किंग सेंसर्स हैं, automatic की बैजिंग है। ये डोर हैंडल खोलने के लिए माउंटेड व्हील, फुल साइज है R18। ये फ्यूल लिड है, इसको आप की से भी ओपन कर सकते हैं।
एमहॉक की badging 130 means 130 horse power produce करता है। Old school retro look antenna, और ये रॉ नट बोल्ट्स जो शो होते हैं रगेड लुक दिखाने के लिए गाड़ी का। महिंद्रा ने काफ़ी अच्छे से डिज़ाइन किया इस गाड़ी को। और ये बहुत अच्छी सी क्लैडिंग दी हुई है, प्लास्टिक की है लेकिन मजबूत है गाड़ी, सॉलिड है, हैवी बिल्ड है। और नोट किया जाए तो गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में 4 स्टार रेटिंग सिक्योर की है। सो काफ़ी सेफ़ है ये गाड़ी देखा जाए तो। मैं आपको इसकी की दिखा देता हूँ एक बार फिर से। ये इसकी की है, ये महिंद्रा का लोगो है, प्लस साथ में लॉक, अनलॉक और फाइंड my car का बटन है। और इसमें पुश बटन स्टार्ट स्टॉप नहीं आता है। So this is the key. अंदर चलते हैं, गाड़ी को अंदर से दिखाते हैं। ये हम गाड़ी के अंदर आ गए और अभी आपको डोर का थर्ड सुनाई देगा, तो उससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि गाड़ी कितना ज़्यादा आपको एश्योर देती है कि गाड़ी सेफ़ है। और ये सॉलिड एक थर्ड के साथ बंद होता है डोर इसका। ये आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप ये देख सकते हैं, इसमें सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। ये छोटी सी MID screen बीच में दी गई है। ये स्पीडोमीटर है और ये RPM metre है। प्लस इसमें कई सारे कंट्रोल्स इसके अलग से दिए जाते हैं, जैसे यहाँ से जो कंट्रोल्स हैं इसके ये चेंज हो सकते हैं, ये बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे हिल डिसेंट असिस्ट का भी बटन है और ट्रैक्शन कंट्रोल का भी बटन है। तो मैं आपको अलग अलग कंट्रोल्स थोड़े बहुत दिखा देता हूँ। जैसे अभी आपको डिस्टेंस टू एम्प्टी दिखा रहा है ये आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा डिस्टेंस टू एम्प्टी, और मैं इसे चेंज करूँगा तो मुझे एवरेज फ्यूल इकोनॉमी अभी 7.0 किलोमीटर पर लीटर्स की है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, मे बी गाड़ी सिटी में ही ज़्यादा चली हो या खड़ी रही हो तो इस वजह से। और अलग अलग कंट्रोल्स यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी फिर से आ गया, ये स्पीडोमीटर आपको दिखा देगा, ये आपके 4 व्हील ड्राइव सिस्टम का है, और यहाँ पे वार्निंग हिस्ट्री है, ये सेटिंग्स का है, ये ट्रिप है अलग अलग कौन कौन सी ट्रिप है, इसमें कितना KMPH आपकी गाड़ी चली है अलग से, ये सब। सो अगेन हम लोग वापस इसी पे आ जाते हैं। और अच्छा सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, काफ़ी क्लियर दिखाई देता है, रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छा है इसका। प्लस मैं आपको ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है इसका आपको review दे देता हूँ एक जनरल सा। यहाँ पे इसके कंट्रोल्स हैं, ये आप इन बटन से यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। ये वॉल्यूम का बटन भी है और ये वॉल्यूम आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। 6.5 इंच का टच स्क्रीन है और काफ़ी अच्छा इसका टच रिस्पॉन्स है। देखिए जैसे ये चीज़, मतलब बहुत ही स्मूथ टच रिस्पॉन्स है इसका। और यहाँ से आप मीडिया अपना चला सकते हैं, रेडियो चला सकते हैं, आपको एडवेंचर की स्टेटिस्टिक्स मिल सकती हैं, आपने क्या क्या किया है क्या नहीं किया है। ये देखिए जैसे यहाँ पे 3 मोड्स आपको दिखा देते हैं, ऑन रोड, ऑफ रोड और कस्टम। तो यहाँ पे पावर, यहाँ पे टॉर्क और यहाँ पे KMPH, क्या डायरेक्शन है, कंपास भी आपको दिख जाता है। तो बहुत ही अच्छा सिस्टम दिया गया है महिंद्रा के तरफ से। एक सिर्फ छोटी सी प्रॉब्लम इसमें ये है कि जो रिवर्स पार्किंग कैमरा आता है वो एक्सेसरी के तौर पे आता है, वो डिफ़ॉल्ट नहीं लगा हुआ है गाड़ी में। और मेरे हिसाब से ये देखा जाए तो महिंद्रा ने 11,05,000 के आसपास इसकी प्राइसिंग स्टार्ट की है, तो उस प्राइस रेंज में I think Mahindra को एक्सेसरी में नहीं जोड़ना चाहिए था, महिंद्रा को साथ में दे देना चाहिए था कैमरा। खैर, इंफोटेनमेंट सिस्टम का बहुत प्यारा रिस्पॉन्स है टच स्क्रीन का, 6.5 इंच की टच स्क्रीन है। और ये 2 AC vents यहाँ पे मिल जाएंगे, AC के कंट्रोल्स ये मिल जाएंगे, ये हैजार्ड लाइट का बटन है और यहाँ पे और भी सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। प्लस ये आपको छोटी सी जगह मिल जाएगी अपना सेलफोन रखने के लिए, यहाँ पे 12 वोल्ट का सॉकेट दिया गया है, प्लस यहाँ पे ऑक्स सॉकेट है और यहाँ पे 2 USB ports हैं। तो यहाँ पे अपना फ़ोन लगा के आप चार्ज कर सकते हैं या और भी किसी तरीके से आप फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं। सो इतनी सारी चीज़ें हैं। ये तो खैर हो गया सेंटर कंसोल की बात। और अब हम गाड़ी को चला कर के देखेंगे कि गाड़ी कैसा रिस्पॉन्स देती है। So let's do it. Okay, so हम लोग thar को अब स्टार्ट करके देखने वाले हैं और बताएंगे आपको कि इसका साउंड इंसुलेशन कैसा है सबसे पहले। ओके, आइडल सिचुएशन में इंजन का जो साउंड है वो अंदर आता है, लेकिन बहुत ही मिनिमल है वो, मतलब परेशान नहीं करेगा, इरिटेशन नहीं होगी आपको कोई भी। और ये हमने सीट बेल्ट पहन ली और लो फ्यूल वार्निंग भी आ चुकी है यहाँ पे। <laughs> खैर इसको हम चला के देखते हैं। और ये हम automatic वर्जन चला रहे हैं, सो हम इसका गियर शिफ्ट करते हैं। ये सामने आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में दिख भी जाएगा कि आप कौन से गियर में हैं। सो ड्राइव मोड आ गया लिख करके, एंड here we go.
जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे एक पर्टिकुलर पोर्शन में रोड नहीं है। सो यहाँ पे सस्पेंशन कैसा वर्क कर रहा है ये मैं आपको अच्छे से बता पाऊँगा कि ऐसी सिचुएशंस में जहाँ पे रोड नहीं होगी वहाँ पे सस्पेंशन कैसा रिस्पॉन्स देगा। और यहाँ सामने आ गई रोड और हम रोड पे चेक करेंगे गाड़ी को पहले, सबसे पहले। देखिए, इनिशियल ड्राइव इंप्रेशन ये कहता है कि पावर जो है वो एक लीनियर फैशन में आती है, मतलब झटके से आपको पावर नहीं मिलेगी। तो ये स्मूथ पावर डिलीवरी है इस इंजन की, जो कि 2.2 लीटर diesel इंजन है, 130 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और 320 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क सिर्फ automatic वेरिएंट में। manual में 300 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क मिलेंगे आपको, चाहे आप diesel लें चाहे आप petrol लें। petrol इंजन 2 लीटर का है और दोनों ही इंजन्स में महिंद्रा ने जो फ्यूल एफिशिएंसी क्लेम की है वो 15 किलोमीटर पर लीटर की है। तो एक suv के हिसाब से अच्छी फ्यूल एफिशिएंसी क्लेम की गई है महिंद्रा के द्वारा, लेकिन सिटी ड्राइविंग कंडीशन में गाड़ी आपको लगभग 10 के आसपास का एवरेज दे देगी। और अगर आप हाईवे कंडीशंस में निकले, जैसे थोड़ी सी मतलब आपको स्पेस मिली चलाने की, या आप एक नॉर्मल क्रूजिंग स्पीड पे चल रहे हैं नियर अबाउट 70-80 किलोमीटर्स पर आवर, तो आपको गाड़ी नियर अबाउट 13 to 14 kmpl का एवरेज प्रोवाइड करा देगी। इसका हॉर्न भी हम लोग चेक कर रहे थे तो हॉर्न काफ़ी अच्छा है, डबल हॉर्न दिया गया है महिंद्रा के द्वारा। और गियर शिफ्ट्स की मैं बात करूं तो I am pretty impressed with the gear shifts. 6 speed automatic transmission है और गियर शिफ्ट्स इतने ज़्यादा स्मूथ है कि गियर चेंज हुआ है ये आपको पता भी नहीं चलेगा। 6 स्पीड है तो इंजन की फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अगर आप 6th gear में चल रहे हैं और नियर अबाउट 100-120 के अराउंड आप क्रूज़ कर रहे हैं, तो गाड़ी का जो RPM है वो 1500 RPM के आसपास चलता है। RPM से एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, इनिशियल गियर्स में अगर आप 1600 RPM के नीचे हैं, स्पेशली जब आप मैनुअली शिफ्ट कर रहे होते हैं इस automatic गियर बॉक्स को, तो आपको थोड़ा सा लैग पता चलेगा। बहुत एविडेंट नहीं है वो लैग, बहुत मिनिमल सा है, लेकिन हाँ हल्का सा पावर कम पड़ रही है कहीं पे, ये आपको पता चलेगा ड्यूरिंग शिफ्टिंग। अदरवाइज़ पावर में कोई कमी नहीं है। 130 हॉर्स पावर प्रोड्यूस कर रही है गाड़ी, लेकिन इस गाड़ी के लिए वो एडिक्वेट है, मोर देन इनफ है वो। और अगर आप सिटी में चले जाएंगे तो सिटी में मनूवर करने के लिए गाड़ी काफ़ी अच्छी है, हाईवे पे चलाने के लिए तो बहुत ही प्यारा है। सस्पेंशन की मैं अगर बात करूं तो सस्पेंशन आपको ना तो बहुत सॉफ्ट है और ना ही बहुत फर्म है, आपको बैलेंस्ड सस्पेंशन मिलेगा, जो कि महिंद्रा ने बहुत ही अच्छा काम किया है इस गाड़ी पे, क्योंकि इतनी बड़ी गाड़ी, इतनी हैवी गाड़ी एक offroader बनाई है महिंद्रा ने, और उसमें इतना अच्छा सस्पेंशन देना कि आप अगर ऑन रोड भी चल रहे हैं तो भी आपको बढ़िया राइड क्वालिटी मिले, तो ये महिंद्रा ने बहुत ही अच्छा काम किया है। और जैसा कि मैंने कहा आपको कि गियर शिफ्ट्स बहुत ज़्यादा स्मूथ है, तो वो एक्चुअली में हैं, एक्चुअली में आपको गियर शिफ्ट्स पता नहीं चलेंगे। और इंजन की नॉइज़ जो है वो ऐसा नहीं है कि आपको इरिटेट करेगी जब आप गाड़ी चला रहे हो, तो थोड़ी बहुत इंजन की नॉइज़ अंदर आती है, लेकिन वो ठीक है, वो अच्छी लगती है वो नॉइज़। कम से कम आपको पता रहता है कि गाड़ी चल रही है। इतना ज़्यादा भी गाड़ी साइलेंट नहीं होनी चाहिए कि आप कार सिक हो जाएं। फिर मैं अगर इसके राइड क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे बहुत ही अच्छी लगी ये गाड़ी राइड क्वालिटी के मामले में, क्योंकि जो इसका सस्पेंशन है वो इतना अच्छे से काम करता है ना, साइलेंटली काम करता है कि अगर आप ख़राब रोड पे भी चल रहे हैं तो जब तक बहुत ज़्यादा शार्प बम्प्स ना आए आपको गड्ढे पता ही नहीं चलेंगे। इतना अच्छा इसका सस्पेंशन बनाया महिंद्रा ने। और ऑन रोड पे तो खैर ये गाड़ी मतलब पानी है, एकदम पानी की तरह चलती है। तो राइड क्वालिटी इसकी अगर मैं 10 में से नंबर देना चाहूँ तो डेफिनेटली एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट महिंद्रा स्कोर करती है 9 का। और मैं अगर स्टीयरिंग की बात करूँ तो स्टीयरिंग सिटी कंडीशंस में काफ़ी लाइट है, जो कि इस गाड़ी के हिसाब से, एक offroader के हिसाब से बहुत ही अच्छी अचीवमेंट है जो महिंद्रा ने पाई है। प्लस जैसे जैसे आप गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हैं वैसे वैसे स्टीयरिंग जो है वो वे अप होती है, तो इससे ये होता है कि आपको एक कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ मेरे हाथ में गाड़ी है, इधर उधर बहुत ज़्यादा नहीं भाग रही है गाड़ी। थोड़ा सा गाड़ी की हाइट ज़्यादा होने के कारण और जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो ज़्यादा होने के कारण आपको बॉडी रोल हल्का सा मिलेगा, मिनिमल सा है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो एक बहुत ही अच्छा काम किया mahindra ने बॉडी रोल को कंट्रोल करने में भी। लेकिन हाँ, कॉर्नर्स में अगर आप बहुत ज़्यादा स्पीड में स्ट्राइक इन करेंगे इस गाड़ी के थ्रू तो उस चीज़ के लिए ये गाड़ी नहीं बनी हुई है। आप सिटी कंडीशंस में आप गाड़ी को मनूवर कर सकते हैं आसानी से। स्टीयरिंग इतना लाइट है कि जब सिटी में आप मनूवरिंग करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आप इतनी बड़ी suv चला रहे हैं। एक्चुअली ये सब 4 मीटर है लेकिन बड़ी है, तो इसलिए सिटी ड्राइविंग कंडीशंस में गाड़ी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। साथ में अगर आप हाईवे पे चल रहे हैं, जैसे कि अभी तो ये खाली रोड है, 2 लेन है और स्ट्रेच अच्छा खासा लंबा है, खाली है, तो आप आराम से चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी गाड़ी में। मतलब नियर अबाउट 6 घंटे की जर्नी आपको इस गाड़ी में कुछ पता ही नहीं चलेगी। उसके बाद आपको थोड़ा सा टायरिंग फील होगा। और 6 घंटे की जर्नी मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि जो सीट्स mahindra ने बनाई हैं वो भी बहुत ही अच्छी हैं। मतलब उसकी जो कुशनिंग है वो इतनी अच्छी है कि आपको इसमें थकावट महसूस नहीं होने वाली है इस गाड़ी में। प्लस एक अगर आप वाइंडिंग सेक्शन ऑफ रोड पे जाएंगे तो आप बहुत तेज़ स्पीड में नहीं, हाँ क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस बहुत ज़्यादा है, इसलिए बॉडी रोल इसमें आपको मिलेगा। सो बहुत तेज़ स्पीड में नहीं, बट आप एक नॉर्मल स्पीड में आप कॉर्नरिंग सेक्शन में आराम से जा सकते हैं। अब जैसे हम लोग इस ब्रिज पे हैं तो इसके टर्न्स जो हैं वो ऑलमोस्ट 90 डिग्री के टर्न्स हैं। अभी आपको आगे चल के दिखाई देंगे, तो उसमें गाड़ी कैसा परफॉर्म करती है ये भी आपको पता चल जाएगा। और ओवरटेकिंग में गाड़ी अपनी पूरी पावर देती है, कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। हाँ, बॉडी रोल एविडेंट है इसमें, क्लियरली एविडेंट है, लेकिन mahindra ने उसे काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल कर रखा है। पिछली जो thar थी उसके कंपैरिजन में तो बॉडी रोल मतलब बहुत ज़्यादा कंट्रोल में है और उसी हिसाब से सस्पेंशन भी काम करता है। विजिबिलिटी गाड़ी की बहुत अच्छी है। ये पूरा जो विंडशील्ड का एरिया है बहुत बड़ा है, प्लस आपको बोनट के दोनों एजेस दिखाई पड़ते हैं, तो आपको ये कॉन्फिडेंस रहता है कि आप अंदाजे से गाड़ी नहीं चला रहे हैं, आपको सामने की जो चीज़ें हैं वो दिखाई दे रही हैं कि क्या किस हिसाब से गाड़ी चल रही है, कितनी जगह में आपको गाड़ी निकाल लेनी है। तो ये mahindra ने बहुत अच्छा काम किया है। प्लस जो ORVM का साइज़ है वो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा है, तो पीछे का पूरा व्यू गाड़ी अच्छे से देती है। और सेम चीज़ उधर के भी ORVM से। IRVM जो है वो आपको एडजस्ट करना पड़ता है मैनुअली, इसमें automatic नहीं है, तो ये थोड़ा सा mahindra को ध्यान देना चाहिए था। I think 11 lakh के ऊपर से एक्स शोरूम इसकी प्राइस स्टार्ट हो रही है, तो ऑटो डिमिंग दे देना चाहिए था IRVMs। But overall impression गाड़ी का बहुत अच्छा है, बहुत स्मूथ है, पावर बहुत अच्छा है, इसका पिकअप आपको अच्छा मिल जाएगा, जो गियर शिफ्ट्स हैं वो बहुत स्मूथ हैं। इसका टर्निंग रेडियस 5.4 मीटर का है। सो मैं आपको गाड़ी यहीं से मोड़ के दिखा दूंगा। I think मुड़ जानी चाहिए इतनी जगह में।
ये मैंने लेफ़्ट कर लिया और मैं ट्राई करूँगा इसको मोड़ने को, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स रहता है। मुड़ गई तो ठीक है। 5.4 मीटर इतनी बड़ी SUV के लिए टर्निंग रेडियस बहुत अच्छा है। प्लस इसके manual जो शिफ्ट्स हैं वो थोड़े से लैगी हैं अगर आप मैनुअली इसको शिफ्ट करेंगे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि manual वर्जन लैगी है, ठीक है। automatic में जब आप गियर्स मैनुअली शिफ्ट करेंगे तो हल्का सा लैग है पावर में, manual वर्जन में कोई लैग नहीं है। अगर आगे फ्यूचर में कभी manual और automatic को कंपेयर करने का मौका मिला तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। प्लस ride quality के हिसाब से गाड़ी बहुत प्यारी है, साइलेंट, एकूस्टिक। महिंद्रा ने टायर नॉइज़ बहुत अच्छे से कंट्रोल की है, विंड नॉइज़ बहुत अच्छे से कंट्रोल की है। अगर आप 120 या मतलब ट्रिपल डिजिट्स के अराउंड आप क्रूज़ कर रहे हैं तो आपको बहुत थोड़ी सी जो विंड नॉइज़ है वो पता चलेगी, नहीं तो गाड़ी का जो साउंड इंसुलेशन है वो महिंद्रा ने काफ़ी अच्छा बनाया है। जैसे ये 90 डिग्री का टर्न है, अब यहाँ पे बॉडी रोल आपको एविडेंट हो जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है कि आप कॉन्फिडेंस लूज़ कर जाएं। तो महिंद्रा ने बहुत प्यारा ये काम किया है। और सेम चीज़ इसका suspension काम करता है जो बैड रोड है उसको एब्जॉर्ब करने में, बम्प एब्जॉर्प्शन बहुत प्यारा है। और इसके जो वाइड टायर्स हैं वो लगभग सारे ही छोटे मोटे गड्ढे जो है अपने आराम से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जो अगेन मैं वही चीज़ कहूँगा कि जो बहुत शार्प बम्प्स होंगे आपको सिर्फ वही पता चलेंगे। उसके अलावा गाड़ी टॉप क्लास बनाई है महिंद्रा ने, और इससे बेहतर जो offroader है वो मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि मैंने नहीं चलाई। सो अगर आपकी चॉइस एक SUV है, एक offroader है, तो डेफिनेटली आपको इस गाड़ी को कंसिडर करना चाहिए। बहुत ही अच्छा, मतलब सब कुछ ही एक हिसाब से ओवरऑल अगर मैं गाड़ी को स्कोर दूं तो 10 में ये 8.5 का स्कोर करती है डेफिनेटली 100%, क्योंकि कुछ इसकी जो खामियां आ जाती हैं वो थोड़ा सा इसका बूट स्पेस है, और चूंकि ये 5 डोर वेरिएंट नहीं है इसलिए इसमें 4 लोगों की सीटिंग कैपेसिटी है, तो इसलिए थोड़े बहुत जो प्रॉब्लम्स है वो हर किसी गाड़ी में होते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन ओवरऑल गाड़ी is I mean just wow. And अगर आपकी प्राइस रेंज जो है वो 11 से 14 लाख के बीच में है तो definitely you should consider Mahindra Thar. और मिलते हैं गाइज आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए जय हिंद। और बाकी इस चैनल को subscribe करिए, जितना ज़्यादा हो सके share करिए, कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको कैसी लगी Mahindra Thar. This one is the automatic. If I get an opportunity I will soon review the manual also. Okay, then see you in the next video guys. Bye bye, take care.